अब हम यहाँ पर कक्षा दसवीं NCERT गणित का जो प्रश्नावली 3.3 है उसका प्रश्न पहले का तीसरा सॉल्व करेंगे। परीक्षा की दृष्टि से ये भी बहुत ही अधिक महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो इसको भी हमें प्रतिस्थापन विधि से हल करना है। तो यहाँ पर समीकरण देखेंगे, समीकरण ये दिए गए हैं। ये पहला समीकरण हम मान लेते हैं इसे, और इसे हम मान लेते हैं दूसरा समीकरण। अब हम यहाँ पर समीकरण एक लेंगे। यहाँ पर प्रतिस्थापन विधि में हम समीकरण एक भी ले सकते हैं, दो भी ले सकते हैं। जैसे हमने एक लिया, फिर उससे x या y का मान निकाल लिया, वो हमने समीकरण दो में रख दिया, फिर समीकरण तीन बन जाएगा। तो इस प्रकार हम ये कोई भी समीकरण ले सकते हैं, एक या दो। तो हम समीकरण एक लेते हैं, समीकरण एक से। तो समीकरण एक से देखेंगे हम यहाँ पर, तो तीन एक्स इसी तरफ रहने देंगे, y को बराबर को उस तरफ पक्षांतरित कर देंगे जो माइनस का y है, क्योंकि हमें x का मान निकाल लेना है यहाँ से समीकरण एक से। तो तीन एक्स ज्यों के त्यों, माइनस के y को बराबर के उस तरफ ले गए तो हो जाएगा प्लस का y। तीन ज्यों का त्यों रहा, माइनस का y बराबर को उस तरफ गया, प्लस का y हो गया। x बराबर x का ही मान निकालना है तो तीन एक्स के साथ गुणा में है, तीन को बराबर को उस तरफ ले जाएंगे तो भाग में पहुंच जाएगा। जो संख्या इस तरफ गुणा में होती है वो भाग में पहुंच जाती है दूसरी तरफ जाने पर, जो दूसरी तरफ संख्या भाग में होती है वो इस तरफ आने पर गुणा में आ जाती है। तो तीन उस तरफ पहुंच जाएगा भाग में, तीन प्लस वाई बटे ये तीन आ जाएगा भाग में। ये हम समीकरण तीन नाम दे देंगे इसे। अब हम यहाँ पर x का मान समीकरण दो में इस x की जगह पर रख देंगे। तो ये समीकरण दो में x का मान रखने पर, तो समीकरण दो में x का मान रखेंगे यहाँ पर। तो पहले हम समीकरण दो को उतार लेते हैं, नौ एक्स माइनस तीन वाई बराबर नौ, ये है समीकरण दो। x की जगह पर x का मान रखेंगे तीन प्लस वाई बटे तीन, तो नौ ज्यों का त्यों गुणे x की जगह पर x का मान तीन प्लस वाई बटे तीन और माइनस के तीन वाई ज्यों के त्यों बराबर में नौ भी ज्यों के त्यों। अब तीन का भाग देंगे नौ में तो तीन बार जाएगा। अब तीन का गुणा कर देंगे ब्रैकेट के अंदर तीन प्लस वाई में, तो तीन का गुणा तीन में करेंगे तो नौ प्लस तीन का गुणा वाई में करेंगे तो तीन वाई माइनस के तीन वाई ज्यों के त्यों बराबर में नौ भी ज्यों के त्यों। माइनस के तीन वाई प्लस के तीन वाई कट जाएंगे तो इस तरफ बचेगा नौ और उस तरफ भी बचेगा नौ।
तो यहाँ पर आप देखेंगे कि y कैंसिल हो गया, y का ही मान हम यहाँ से निकालते, फिर यहाँ पर y की जगह पर रख देते तो x का मान आ जाता, लेकिन y ही यहाँ पर विलुप्त हो गया, कैंसिल हो गया है। तो यहाँ पर जब y का मान नहीं निकला तो x का मान भी नहीं निकलेगा। तो यहाँ पर ये सिद्ध होता है इन दोनों समीकरणों के हल हमें प्रतिस्थापन विधि से निकालने थे, तो इन दोनों समीकरणों के हल होंगे वो होंगे प्रतिस्थापन विधि से, चाहे विलोपन लो, प्रतिस्थापन लो या वज्र गुणन लो, कोई भी विधि लो लो, इसके हल होंगे अनंत, क्योंकि y गायब हो गया, y का मान नहीं निकला तो x का मान भी नहीं निकलेगा, अनंत हल होंगे इसके, अनंत हल होंगे। तो ये है हमारा आंसर। तो ये यहाँ पर जो तीसरा प्रश्न है एक्सरसाइज 3.3 का पहले का तीसरा, ये भी बहुत अधिक महत्वपूर्ण है, परीक्षा में बिल्कुल पूछा जा सकता है। पहला और दूसरा जो प्रतिस्थापन विधि है इसका पहला और दूसरा भी हम सॉल्व करा चुके हैं पिछले वीडियो में, तो आप चैनल पर जा कर के पिछला वाला वीडियो, प्रीवियस वीडियो देख सकते हैं और डिस्क्रिप्शन भी चेक कर सकते हैं, क्योंकि हमने संपूर्ण NCERT गणित को हल किया हुआ है एक अध्याय से लेकर के पंद्रह अध्याय तक। तो आप डिस्क्रिप्शन चेक कर लीजिए, प्रश्नावली बाई प्रश्नावली क्रम से हमने वहाँ पर लिंक दिए हैं और एक एक सवाल को सॉल्व किया है संपूर्ण NCERT कक्षा दसवीं गणित के। तो देख लीजिए आप डिस्क्रिप्शन।